दोस्तों, Radio Rwanda का नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो चलो आज के वीडियो में आपको बता देते हैं कि किस तरह से एक रेडियो ने रवांडा में कत्लेआम मचवा दिया था। जी हाँ, वैसे बड़े-बड़े जानकार लोग हमारे देश के मीडिया की तुलना भी Radio Rwanda से करते रहते हैं। तो आखिरकार ये Radio Rwanda था क्या, हुआ क्या था, चलो बता देते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलो बताते हैं क्या है पूरा मसला। और ये स्टोरी बीबीसी पर भी छपी हुई है, लल्लन टॉप पर भी छपी हुई है, आप जाकर गूगल भी कर सकते हो। तो 1990 के दशक की शुरुआत में रवांडा में एक साथ कई ऐतिहासिक भूमिकाएं तैयार हो रही थी। मसलन सत्ताधारी National Republican Movement for Democracy and Development, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एम आर एन डी भी कहते थे, ने अपना बूथ विंग शुरू किया इंटरहामवे के नाम से। इसका शाब्दिक अर्थ है साथ मिलकर लड़ने वाले लोग। जी हाँ, उसी दौर में कंगूरा नाम से एक मैगजीन हुई। ये दो महीने में एक बार छपती थी। जल्द ही ये आबादी के एक हिस्से के बीच पॉपुलर हो चुकी थी। फिर जुलाई 1993 में एक रेडियो चैनल आया, रेडियो टेलीविजन लिब्र देश मिल कोलिन्स, जिसको आर टी एल एम के नाम से जाना जाता है। अंग्रेजी में इसका मतलब निकाला है निकलता है free radio and television of the land of thousand hills. Rwanda को कई दफ़ा the land of thousand hills भी कहा जाता है। नए चैनल को इसी पहचान के साथ जोड़ा गया था। जी हाँ, पहली नज़र में यह घटनाएं विकास का मानक लगती है। राजनीति में युवाओं को मौका मिल रहा था। एक पिछड़े देश में मैगजीन और रेडियो स्टेशन शुरू हो रहे थे। लोगों को सूचना क्रांति से जोड़ा जा रहा था। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी था, बेहद शाह, बेहद खराब, बेहद खतरनाक। वो ये कि इन सब के जरिए 20वीं सदी के सबसे क्रूर घटनाओं में से एक की नींव खोदी जा रही थी। उस घटना को इतिहास में रवांडा जनसंहार के नाम से भी जाना गया, जाना जाता है। इस नींव में ईंट गारा बनाने वाला शख्स उस दौर में रवांडा का सबसे अमीर आदमी था। उसका नाम था फेलसिन कबूगा। जी हाँ, उसने इंटरहामवे, कंगूरा और रेडियो चैनल में पैसा लगाया था। इसके अलावा उसने एक और चीज पर पैसे लुटाए थे, वो है हथियारों पर। दरअसल जनसंहार से दो महीने पहले उसने कनाडा की एक कंपनी से सौदा किया था। उसने 6 लाख किलो वजन के चाकू, कुल्हाड़ी, खंजर खरीदे थे। कैलकुलेशन ये भी था कि हर एक घंटे में कम से कम 3000 दुश्मनों की हत्या की जा सके। उसके दुश्मन कौन थे? वे थे तुत्सी कबूगा, हुतू था। रवांडा में हुतू और तुत्सी दशकों से साथ रहते आए थे। उनके बीच थोड़ा बहुत तनाव हमेशा बना रहता था, लेकिन कबूगा के प्रोपेगेंडा ने उस मनमुटाव को अस्तित्व की लड़ाई में बदल दिया था।
कबूगा को अक्सर रवांडा जनसंहार का फाइनेंशियर कहा जाता है। वो लाखों बेगुनाह लोगों की हत्या के सबसे बड़े आरोपियों में से एक था, लेकिन न्याय होता उससे पहले ही वो देश छोड़कर भाग चुका था। देश से निकलते ही वो गायब हो गया। मोस्ट वांटेड होने के बावजूद कबूगा अलग-अलग जगहों पर अपना साम्राज्य चलाता रहा। उसके ऊपर 40 करोड़ रुपए का इनाम रखा गया। दुनिया की कई जांच एजेंसियों ने मिलकर उसका पीछा किया, मगर उसको पकड़ने में 26 साल लग गए। 2020 में जब उसे गिरफ्तार किया गया तब तक उसकी उम्र ढल चुकी थी। फिर भी भरोसा ये कि कम से कम अब उसके गुनाहों का हिसाब हो सकेगा। जी हाँ, लेकिन 1990 का दशक शुरू हुआ। हुतू लोगों पर तुत्सी बाहुल्य आरपीएफ का हमला बढ़ा। कबूगा हुतू था, उसने तुत्सियों को सबक सिखाने का फैसला किया। वो उन्हें रवांडा से हमेशा के लिए मिटाना चाहता था। ये काम एक झटके में संभव नहीं था, ये एक सिस्टम के तहत किया जाना था। तब कबूगा ने हिटलर वाला रास्ता चुना, जैसे कि हिटलर ने जर्मनी में किया था। उसने यहूदियों को अछूत साबित कर दिया। उसने लोगों के मन में ये भर दिया था कि यहूदी रहेंगे तो जर्मनी का सर्वनाश हो जाएगा। जर्मनी की सारी समस्याओं का भार उनके ऊपर थोप दिया गया। फिर एक दिन ऐसा आया कि एक आम जर्मन नागरिक भी अपने यहूदी पड़ोसी के खिलाफ हो गया। उसने यहूदी दुकानदारों से सामान लेना बंद कर दिया। उनसे बात करने में वो कोफ्त होने लगी और उन्हें अपना दुश्मन मानने लगा। नतीजन जब गैस चैम्बर्स में लाखों यहूदियों को मारा गया, तब जर्मन के नागरिक उसे सही ठहराते रहे। जो थोड़े कम कट्टर थे उन्होंने होलोकॉस्ट को मानने से इनकार कर दिया था। जी हाँ, कबूगा यही काम रवांडा में करना चाहता था। इसका पहला चरण प्रोपेगेंडा था। इसके लिए उसे अखबार और रेडियो की जरूरत थी ताकि उसका मैसेज लोगों तक पहुंचता रहे। इसके लिए उसने कंगुरा मैगजीन और radio of the thousand hills में निवेश किया, पैसे लगाए। कंगुरा में लगातार लोगों को उकसाया गया, उसके द्वारा कहीं ना कहीं उकसाने का काम हुआ। हुतू लोगों से कहा जाता था कि वो तुत्सियों से हर तरह का रिश्ता तोड़ दे। ये मैगजीन उस रवांडा के तस्वीर लोगों के मन में भर रही थी, जहां कथित शुद्ध नस्ल के लोग रहे। इस समाज में तुत्सियों के लिए कोई जगह नहीं थी, उन्हें अशुद्ध बताया जाता था। यह सोच धीरे धीरे विकसित होती चली गई। रवांडा की हुतू आबादी का बड़ा हिस्सा इसे सच मानने लगा। जो हुतू इस प्रोपेगेंडा को समझते थे उसका विरोध करते थे, उन्हें भी दुश्मन बताया जाने लगा। यानी कि सीधी सी बात है कि जहर दो समुदाय के बीच में भर दिया गया था। मैगजीन दो महीनों में से एक बार आती थी। कबूका को लगा कि इससे प्रोपेगेंडा ज्यादा समय तक नहीं ठहर पाएगा। उसने रेडियो को हथियार बनाने का फैसला किया। फिर आरटीएलएम शुरू हुआ। इसके लिए उसने सबसे ज़्यादा पैसा लगा दिया, कबूगा ने पैसे दिया। इस चैनल से लगातार तुत्सियों के खिलाफ भड़काऊ खबरें फैलाई जाने लगी। ऐसी ऐसी बातें जिन्हें कोई भी सभ्य समाज, उदार समाज स्वीकार नहीं कर सकता था, लेकिन वो रवांडा था, सरकार प्रोपेगेंडा फैलाने वालों से मिली हुई थी, उसने लगभग अनसुना कर दिया था सरकार ने। मगर एक शख्स था जिसने चुप रहना स्वीकार नहीं किया, वो थे सूचना मंत्री फॉस्टिन रुकोगोजा। उन्होंने कबूगा के चैनल को बंद करने की चेतावनी दी। रुकोगोजा को जनसंहार के पहले ही दिन गिरफ्तार किया, फिर उनकी हत्या कर दी गई, यानी कि जिसने आवाज उठाई उसकी हत्या कर दी गई। कबूगा का रेडियो चैनल कितना खतरनाक था, इसके लिए कुछ जानकारियां और निकल कर सामने आती है। उसमें कहा जाता था कि कोई भी तुत्सी कबूगा जितना अमीर नहीं है, इसलिए कुछ भी बोलना बंद कर दो, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, तुम सब मारे जाओगे। आइए हम सब मिलकर तुत्सियों को जड़ से मिटाने की शपथ लें ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियों को कभी तुत्सी शब्द का सामना ना करना पड़े। इस तरह से अनाउंसमेंट होता था। और भी, अ, कुछ कहा जाता था उसमें कि तिल चट्टे विरोध करते हैं, वे घिन पैदा करते हैं, क्योंकि हमें उन्हें बार-बार मारना पड़ता है, हमें उन्हें कुचलना पड़ता है, क्योंकि उन्हें हमेशा के लिए ख़त्म करना नामुमकिन है। जी हाँ, और आगे इस तरह की जानकारियां मिलती थी। कहा जाता था कि तुत्सियों के बच्चे भी तुम्हारे दुश्मन हैं, बड़े होकर वे तुम्हारे ही खून पिएंगे। ये बातें एक पब्लिक रेडियो चैनल से ऑन एयर होती थी। कबूका हमेशा आरटीएलएम के दफ्तर में दिखता था, वो तय करता था कि क्या बोलना है और क्या नहीं। ये बातें एक पब्लिक रेडियो चैनल से ऑन एयर होती थी। कबूका हमेशा आरटीएलएम के दफ्तर में दिखता था और वो तमाम चीज़ें जो है वो सेट करता था, प्रोपेगेंडा सेट करता था ताकि प्रोपेगेंडा का असर धरातल पर दिखने लगे। आम हुतू और तुत्सी नागरिक एक दूसरे के को कहीं ना कहीं नफरत की नज़र से देख रहे थे। कहीं कहीं पर छिटपुट झड़पे की खबरें भी आने लगी थी। तब कबूगा ने 5 लाख खंजर और दूसरे हथियारों का ऑर्डर दिया। इन हथियारों को उसने अपने घर पर छिपाया। फिर उसी ने इंटरहामवे के लड़ाकों की ट्रेनिंग करवाई। इसके बाद वो चुपचाप बैठकर मौके का इंतजार करने लगा। उसे मौका मिला अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में 6 तारीख को राष्ट्रपति हाबियारिमाना के प्लेन पर हमला हुआ। इसमें उसकी मौत हो गई वहां के राष्ट्रपति की। रेडियो स्टेशनों से प्रचार किया गया है कि हमला आरपीएफ ने कराया है। इस हत्या के लिए तुत्सी जिम्मेदार है। हथियार बांटे गए, पुलिस और सेना ने हिंसा फैलाने वालों को खुला छोड़ दिया गया। अगले 100 दिन में 10 लाख से अधिक लोगों की हत्या हुई। इनमें से 8 लाख अधिक तुत्सी थे। आरपीएफ की जीत के बाद जनसंहार खत्म हुआ। इसके बाद हुतू नेता और हमलावर रवांडा छोड़कर भागने लगे। इनमें से एक फेलिसन कबूगा भी था। उसने अपने घर वालों को पहले यूरोप भेज दिया था। कबूगा स्विट्जरलैंड पहुंच गया, लेकिन उसे वहां से निकलना पड़ा। वो केन्या आ गया। उन्नीस सौ संतानवे में International Criminal Tribunal for Rwanda ICTR ने उसके ऊपर आरोप तय किए। फिर केन्या सरकार पर दबाव पड़ा, तब कबूगा को अरेस्ट किया गया, लेकिन फिर उसे जल्दी छोड़ दिया गया। उसको रिहा करने वाले पुलिस अफसर ने कहा था कि ऊपर से ऑर्डर आया था। जी हाँ, इसी ऊपर के ऑर्डर के बदौलत उसने केनिया में अपना बिजनेस एम्पायर फैलाया और फैलाता ही रहा। जब केनिया में सरकार बदली तब वो जर्मनी चला गया। अमेरिका ने उसकी पहचान बताने वालों के लिए 40 करोड़ रुपए का इनाम घोषित किया। इंटरपोल ने उसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया। अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस समेत कई देशों की एजेंसियां उसके पीछे लगी रही। इसके बावजूद वो 26 बरस तक अलग-अलग नाम और पहचान के साथ छिपने में कामयाब रहा। मई 2020 में पूरी दुनिया में कोविड लॉकडाउन लगा था। कबूगा के लिए कहीं बाहर आना जाना मुश्किल हो चुका था। उसी दौरान फ्रेंच पुलिस को उसके बारे में टिप मिली, छापेमारी हुई और वहां कबूगा पकड़ा गया। उस समय वो पेरिस में एंटोनिया टोंगा नाम से रह रहा था। पुलिस की पूछताछ में उसने अपनी असली पहचान कबूल ली। फ्रांस में उसको प्रत्यार्पित कर हेग लाया गया। उसने फ्रांस की कोर्ट में कभी अपना अपराध नहीं कबूला। उसने बार-बार ये कहा कि उसे झूठे केस में फंसाया जा रहा है। 29 सितंबर को जो हेग ट्रायल का पहला दिन था, उसमें कबूगा ने आने से मना कर दिया। वो वीडियो लिंक से भी नहीं जुड़ा। हालांकि जजों ने कहा कि इसके बावजूद मुकदमा जारी रहेगा। कबूगा पर जनसंहार, मानवता के खिलाफ अपराध, अपने रेडियो चैनल के जरिए नफरत फैलाने और हुतू लड़ाकों को हथियार देने के आरोप लगाए गए थे। यूएन के वकील राशिद रशीद ने आ, कहीं ना कहीं मुकदमे की शुरुआत में कहा कि जनसंहार के लिए कबूका को खुद को राइफल या खंजर उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसके बजाय उसने थोक भाव में हथियारों की सप्लाई की और इंटर इंट्रा हामवे के प्रशिक्षण दिया और उसने अपने मन को अपराध प्रोपेगेंडा से अभिभूत हुतू लड़ाकों को कहीं ना कहीं ट्रेनिंग दी। सीधी सी बात है। कबूका को माइक लेकर जनसंहार की अपील करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। उसने यह काम एक प्रोपेगेंडा वाला रेडियो स्टेशन बनाकर कर दिया था। जी हाँ, इस तरह से पूरा मामला हुआ था। फेलिसियन कबूगा की उम्र लगभग 90 साल की है और बहुत संभावना है कि उसके जीवन काल में कोर्ट का फैसला ना आए। एक पंक्ति ध्यान आती है कि innocent until proven guilty, दोषी साबित होने तक आरोपी बेगुनाह होता है। ये पंक्ति कबूगा पर भी लागू होगी, लेकिन इतना तो तय है कि उसका मुकदमा नफरत और प्रोपेगेंडा का कारोबार कर रहे राजनेताओं और कथित पत्रकारों के लिए एक ज़रूरी सबक साबित होगा। देखने वाली बात यह है कि इस सबक से सीखता कौन है, समझता कौन है, सही राह पर चलता कौन है। नहीं तो दरअसल दुनिया वही आपको कहेगी कि जो Radio Rwanda ने किया वही आप कर रहे हैं, उसी रास्ते पर आप हो। इससे आपको क्या सीखने को मिलता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। ये था वीडियो, कैसा लगा ये भी पता है। स्टोरी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। ये स्टोरी आपको अगर पढ़ने में इंटरेस्ट है तो आप लल्लन टॉप की साइट पर जाकर पढ़ सकते हो और बीबीसी की साइट पर भी ये मौजूद है। नमस्कार।